हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब जै जुहार मैं अंकिता आप सब का अपके अपने चैनल में वेलकम हैं मैं आज एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ जो है लिंडल ओफ थियोरम तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हमें लिंडल ओफ स्पेस समझना होगा तो लिंडल ओफ स्पेस का देफिनेशन है अ टॉपलोजिकल इस एक स्टी इस सेट तो बी आल लिंडल ओफ स्पेस इस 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 को बीड़ीड ओफ इसड़िकश ओपन ड़कर ओघस थिर्ड़ोजिकल ओफ इस वर थे वर थे कांटेबल कि सबकवर अगर एवरी टी ओपन कवर ओफ एक्स एक्स के सभी टी ओपन कवर के पास अगर कांटेबल सबकवर है तो हम बोलते हैं वो स्पेस एक लेंडल आफ पेस है गर के तो यह तो हुआ लिंडिल ओफ स्पेस का डेफिनिशन अब हम लिंडिल ओफ स्पेस लिंडिल ओफ थियोरम का स्टेटमेंट देखते हैं इसका स्टेटमेंट फ्रेंड्स मैंने जब इसको स्टडी किया तो देखा कि एक ही थियोरम एक ही स्टेटमेंट को कई प्रकार से लिखा गया है तो मैं वो सब आपके शार शेयर करना चाहूंगी तो इसका जो पहला प्रकार था पहला तरीका था इसके थेोरम को बताने का इसके स्टेटमेंट को बताने का वो ये था कि every second second countable every second countable space is a lindle of space that's why यहां पर मैंने बताया कि lindle of space क्या होता है क्योंकि आपको समझने में आसानी हूँ second countable space तो मैंने वीडियो बनाया हुआ है दे दूंगी उसको link आप लोग वहां से देख लीजेगा lindle of space मैंने यहां पर बता दिया यह पहला तरीका हुआ every open cover of second countable space is reducible to countable sub cover या फिर इस थियोरम को और कैसे लिखा जा सकता है इसका third statement हो सकता है if X has a countable base for its topology then prove that then prove that any open cover of any any open cover of आफ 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 एक्स कंटेंस आफ कांटेबल स्पेस सरी कांटेबल सब कवर ये तीन तरीके है या फिर एक लास्ट तरीका अगर बोलना चाहे प्रश्म देना चाहे एक्जाम में तो ऐसे दे सकता है कि state and prove लिंडलोफ थियोरम तो ये कुछ तरीके हैं जिससे इस थियोरम को पूछ सकते हैं आपको एक्जाम में तो मैंने बस आपकी जानकारी के लिए ताकि आप कंफ्यूज ना हो इसलिए यहाँ पर बता दिया हैं आपको यूसफूल रहेगा ये सब चीज़ तो हम अब प्रूफ करते हैं तो हम ये जाला लेके चलते हैं चलो एवरी ओपन कवर और सेकंड कांटेबल स्पेस इस रिडिउस इवल तू कांटेबल सब कवर प्रूफ करते हैं लेट एक्स टीबिया सेकंड कांटेबल स्पेस अब सेकंड कांटेबल स्पेस है तो उसकी प्रॉफर्टी हम जानते हैं कि इसके पास एक कांटेबल बेस होना चाहिए 1997 सेकंड कांटेबल तभी कहलाती है जब उसके पास एक कांटेबल बेस हों आप लोग वीडियो में अच्छे से देख भी लीजेगा, तो XT के पास एक countable base होना चाहिए, तो मानते हैं कि B is a countable base of XT. एक और चीज़ मान के चला है, कि C is an open cover of X, यह चीज़े मान के चले हैं, तो हमको proof क्या करना है, we have to prove that, we have to prove that C has a countable sub cover. C has a countable sub cover, यह हमको proof करना है, हमने उसको क्या मान के चला है, open cover मान के चले हैं X के लिए, तो solve करते हैं आगे, members of B, यहाँ पर कहने का क्या मतलब है, कि कोई भी, each member of C, C का protection, C के सदस्य, C के सदस्य, C1, C2, C3 हो सकते हैं, तो उस C1 जैसे लेते हैं, पर C1, C2, C3, अगर ऐसा लेते हैं C के सदस्यों को, तो यह all belongs to elements of C, तब इस C1 के लिए, क्या वो लगया है, being expressed as a union of member of B, B के जो members हैं, बहुत सारे members हैं B में, तो B के कुछ members का union, यह C1 है, उसी तरह से B के कुछ members का union, यह C2 है, उसी तरह से B के कुछ members का union है, यह C3, तो ऐसे ही बनते जा रहा है, जो C के elements है, वो basically B के ही elements है, जिनका union करने से हमको मिल रहा है, यह कहने का मतलब है, तो आगे, यहां तक आया समझ में, फिर आगे देखते हैं, let BB be with the collection of all, collection of all those members of, those members of B, मतलब कि, C1 के पास जो जो elements हैं वो, C2 के पास B के जो जो elements हैं, C3 के पास B के जो जो elements हैं, ऐसे ही पुरा C में जो जो elements हैं B के लिए, उन सभी का collection हम मानते हैं कि वो D है, अब इस से जाहिर सी बात है कि क्या है D, D is countable, countable होगा, countable क्यों होगा, तो it is, it is sub-collection of, sub-collection, it is sub-collection of, the countable base, the countable base, जो B है, वो countable base है, तो countable base का sub-collection है D, इस लिए ये भी countable होगा, ये बोला गया है, तो आगे बढ़ते, अब D countable होगा, ये पता चल गया है, तो D is countable, open cover, of, X, countable open cover होगा, D के, X के लिए, D, अब लेते हैं, let for all, let, for all, D, I belongs to D, D, I belongs to D, B, chosen a, D, chosen a, C, I, belongs to C, such that, such that, D, I belongs to C, I, implies, the, collection of all, collection, of, all, D, I, C, I, is, also, a, is also, a, countable open cover, countable, open, cover, of, X, of, X, जो, C, I, है, वो, countable open cover होगे, C, I, is, also, countable open cover of X, तो, C को मिल गया, क्या मिला, C, has a, countable, sub cover, जो, यह, C, आईज है, वो, सभी C में ही है, तो, C के लिए, वो, countable, sub cover होगे, यही हमको, prove करना था, we have to show that, C, has a, countable sub cover, हमने, countable sub cover, सिद्ध कर दिया, तो, that's, prove the, theorem, that is, Lindelof theorem, तो, यह था मेरा आज का वीडियो, friends, आपको कैसा लगा, आप कमेंट बॉक्स पे जरूर बताएगा, आच्छा लगा हो, तो, like जरूर कीजिएगा, कोई question हो, तो, please, comment बॉक्स पे लिखेगा, subscribe नहीं किया है, अगर आपने मेरा चनल, तो subscribe जरूर कर दीजिएगा, और मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए, thank you,